देखिए, छठ पूजा अब ख़त्म हो गया। अब Bihar Ki Mazdoor जो है ना, बिहार छोड़ के वो किसी अदर स्टेट में जाएँगे, रोज मतलब क्या कहते हैं उसको, नौकरी करने। नौकरी करने जाएँगे तो अभी सब लोग आए थे एक साथ और सब लोग एकदम से जाएँगे। तो ट्रेन में क्या होगी, बहुत ज़्यादा भीड़ रहेगी। भीड़ रहेगी तो उसमें लोगों का हालात हो जाएगा कुत्ते बिल्ली की तरह। किसी के पैर दब जाएगा तो किसी के हाथ दब जाएगा तो किसी का सर फूटेगा तो किसी को मतलब सीट के नीचे लेट करके जाएगा कोई, यहाँ तक कि बाथरूम में बैठ के जाना पड़ेगा। तो हर साल नीतीश कुमार जी हर साल बिहार के मतलब छठ पूजा में बिहार के लोगों को आने के लिए हर साल एक नया ट्रेन मतलब लॉन्च करते हैं। लेकिन कभी ये नहीं सोचे हैं कि हम क्या करें कि हमको हर साल नया मतलब ट्रेन लॉन्च नहीं करना पड़े। अगर बिहार के मज़दूरों को बिहार में अगर रोज़गार दे दिया जाए तो हर साल एक नया ट्रेन ट्रेन लॉन्च करना ज़रूरी है क्या? नहीं है। नहीं। तो हम चाहते हैं मतलब बिहार के मुख्यमंत्री से कि आप कुछ ऐसा कीजिए, कुछ ऐसा कीजिए कि बिहार के मज़दूरों को किसी अदर स्टेट में जा कर के नौकरी के नौकरी के लिए हाथ नहीं फैलाना पड़े। यहाँ से लोग जाते हैं नौकरी के लिए। हमारे बिहार के मतलब मज़दूर मतलब एटी नाइन्टी परसेंट लोग हैं जो पढ़े लिखे उतना नहीं है। मतलब बाहर के जितने फैक्ट्री है, बड़े बड़े कारखाना है, फैक्ट्री है, उनमें हमारे यहाँ के बिहार के मज़दूरों से हार्ड वर्क करवाया जाता है। जितना हार्ड वर्क होता है बिहार के मज़दूरों से करवाया जाता है। अगर नीतीश कुमार जी कर देंगे बिहार में रोज रोज़गार तो क्यों ज़रूरी जाना है बिहार के मज़दूरों को वहाँ? ज़रूरी है जाना? नहीं जाएँगे ना। तो हम I request to you, आपसे हम बार बार विनती कर रहे हैं बिहार के मुख्यमंत्री जी, आप कुछ ऐसा कीजिए कि हमारे बिहार के मज़दूरों को किसी अदर स्टेट में जाकर के नौकरी के लिए हाथ नहीं फैलाना पड़े।